आज आप सभी का सबसे मोस्ट डिमांडेड सवाल आ चुका है दोस्तों। आप सभी पूछ रहे थे कि अगर हम किसी व्यक्ति को, जैसे कि ये एक नंबर है, अगर हम इस नंबर को ब्लॉक करेंगे, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा ब्लॉक, तो अगर हम इस कॉन्टैक्ट को ब्लॉक कर देंगे तो ये कॉन्टैक्ट ब्लॉक होने के बाद कहाँ जाता है और हम ब्लॉकेड कॉन्टैक्ट का नंबर कहाँ से खोज सकते हैं, यही चीज़ आज हम इस वीडियो के अंदर बताएंगे। और दूसरा सवाल आपका ये था कि अगर हमने किसी नंबर से बातें कर रखा है और उस नंबर को हमने अपने फ़ोन में सेव नहीं किया था तो हम उसका मैसेज कैसे देखें, तो क्या हम ये काम कर सकते हैं? तो ये चीज़ भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। अगर मान लीजिए कि आपने इस नंबर को ब्लॉक कर दिया, यह कॉन्टैक्ट आपके WhatsApp में कहाँ जाकर सेव होता है? अगर आप किसी भी नंबर को ब्लॉक कर देते हो तो वो आप ही के WhatsApp में रहता है, लेकिन वो जाता कहाँ है, उस नंबर को हम कहाँ से खोज सकते हैं? आज की वीडियो यही टॉपिक पर है और ये टॉपिक आपके द्वारा बहुत ज़्यादा डिमांड पे था कि अगर हम किसी भी कॉन्टैक्ट को ब्लॉक कर देते हैं तो उस कॉन्टैक्ट को हम कैसे खोजेंगे और क्या कोई और भी हमारे ब्लॉकेड कॉन्टैक्ट को देख सकता है, ये भी आपका सवाल था। और ये भी सवाल था कि अगर हमने उस बंदे से कुछ बातें कर रखा है तो क्या हम उस मैसेज को वापस ला सकते हैं, यस और नो। तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। आज मैं आप सभी के ये जो तीनों सवाल है उन सभी का आंसर करूंगा। तो बिना किसी देरी के आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा दोस्तों। आपका एक लाइक हमें और भी मोटिवेट करता है ऐसे ही और वीडियो बनाने के लिए। तो फिलहाल हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो हम आप सभी को यहाँ पे दिखा देते हैं कि ये देखिए, ये बंदा मुझसे एक मैसेज भेजा है। दोस्तों ये एक स्पैम नंबर है, ये केबीसी के लॉटरी का मैसेजेस भेज भेज के आपको परेशान करते हैं। तो अगर आपने अभी तक इस नंबर को ब्लॉक नहीं किया तो जल्दी से ब्लॉक कीजिएगा, इसको स्पैम भी कीजिएगा, रिपोर्ट भी कीजिएगा। इसीलिए मैं इस वीडियो के अंदर इसका नंबर दिखा रहा हूँ। कारण ये है कि ऐसे स्पैमर को ना WhatsApp से बैन कराना बहुत ज़रूरी है, तो इसे पहले ब्लॉक करिएगा। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए ये एक नंबर है और इससे हमारा एक मैसेज उधर से आया है। तो अगर आप इससे कुछ बातें करते हैं, लाइक मैंने यहाँ पे कुछ मैसेजेस भेज दिया, चैट वैट हो रही है, तो अगर आपने कुछ बातें कर लिया है किसी से और फिर आपने उसके नंबर को ब्लॉक कर दिया, यहाँ पे हम तीन डॉट पे क्लिक किए, यहाँ पे हम मोर पे क्लिक किए, यहाँ पे एक ऑप्शन है ब्लॉक का। अगर हम इस कॉन्टैक्ट को ब्लॉक कर देते हैं तो ये कहाँ पे जाके सेव होगा? आप ही के WhatsApp में रहेगा, लेकिन कहाँ पे जाके सेव होगा वो चीज़ जानने के लिए सबसे पहले हम इसे ब्लॉक करते हैं। तो ये हमने यहाँ पे ब्लॉक पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे एक ऑप्शन है रिपोर्ट एंड ब्लॉक और यहाँ पे एक ऑप्शन है ब्लॉक का। अगर आप इस नंबर को ब्लॉक करोगे, मान लीजिए कि आपने इस नंबर को सिर्फ ब्लॉक किया है, रिपोर्ट नहीं किया है, तो ये कहाँ जाएगा? हमने यहाँ पे कुछ इस तरीके से इस नंबर को ब्लॉक कर दिया, आपने इस नंबर को ब्लॉक कर दिया तो ये आपके यहाँ पे चैट पे देखिए रहा है। अगर मान लीजिए आपने इस नंबर को सिलेक्ट करके यहाँ से डिलीट कर दिया तो भी ये आपके WhatsApp में रहेगा, ये नंबर आपके WhatsApp में तब भी रहेगा ही रहेगा। हाँ, ये बात है कि अगर आपने इस बंदे का जो यहाँ पे चैट है उसे डिलीट कर दिया तो आप यहाँ पे इसे वापस आप देख सकते हैं। अगर आपने उसे पहले ब्लॉक करा होगा फिर नंबर को डिलीट करा होगा तब। अब यहाँ पे बात आती है कि अगर हमने किसी को ब्लॉक कर दिया है, उसका नंबर भी हमने डिलीट कर दिया है, तो क्या हम उसके मैसेजेस को पढ़ सकते हैं? पहला सवाल। तो जी नहीं दोस्तों, अगर आप सभी ने उस व्यक्ति को ब्लॉक करने के बाद उसके चैट को डिलीट नहीं करते तो आप उसके मैसेजेस को वापस से पढ़ सकते थे, रिकवर कर सकते थे। लेकिन आपने उसे ब्लॉक किया फिर उसके चैट को डिलीट कर दिया तो अब उसे रिकवर करना मुश्किल है। अब यहाँ पे हमारे पास दूसरा सवाल आता है कि हमने जिसे ब्लॉक किया क्या वो हमारे WhatsApp के अंदर फिर से है ही? जी हाँ दोस्तों, और वही चीज़ हम तीसरे सवाल के अंदर आते हैं कि क्या अगर हम किसी को ब्लॉक करते हैं तो उसे हम कहाँ पे खोज सकते हैं और वो ब्लॉक लिस्ट कॉन्टैक्ट का नंबर कहाँ जाकर आपके WhatsApp में सेव होता है। तो यहाँ पे अगर आप ये तीन डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा प्राइवेसी का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए क्या ऑप्शन दिख रहा है कि इस WhatsApp के अंदर उनसठ कॉन्टैक्ट ब्लॉकेड हैं। तो यहाँ पे आपको वो नंबर को फाइंड करना है जिसे आप खोजना चाहते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे नंबर हैं। तो अभी हमने 92 वाले नंबर जो स्टार्ट हो रहे थे उसको हमने ब्लॉक किया था। यहाँ पे जैसा कि अभी आप देख सकते हैं कि 92 से भी बहुत सारे नंबर हैं। तो आप कुछ इस तरीके से ही अपने फ़ोन के अंदर ब्लॉकेड कॉन्टैक्ट को निकाल सकते हैं। बाकी दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा क्या आपके सवालों के आंसर हमने कर दिया। दोस्तों आपके पास एक और सवाल है कि हम अपने WhatsApp से किसी को लाइव लोकेशन कैसे भेजें, हम अपने WhatsApp से किसी को लोकेशन कैसे शेयर करें, ये भी मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। और एक और मैं आपको तरीका बताऊंगा जिससे आप अपने WhatsApp के माध्यम से लाइव लोकेशन भेज सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप सभी ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और घंटी को ऑन करना मत भूलिएगा।